हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल, सभी को आदाब और सभी को जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? सो we YT gamers है और जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सब लोग फटाफट से सेशन को लाइक कर दो, जल्दी से शेयर कर दो, जिससे हम लोग सर अपनी क्लास को आगे बढ़ाएं। और आज क्या रहेगा खास, तो आज हम लोग लेके आए हैं सर PGCIL, SAIL और DSSSB के वो प्रीवियस ईयर के GK GS के क्वेश्चंस जो हमारे एग्जाम में सर पहले पूछे जा चुके हैं। साथ में मैंने वो कुछ क्वेश्चंस एडअप भी कर दिए जो कि आने के पूरे पूरी संभावनाएं रखते हैं। तो सर फटाफट से हम लोग शुरुआत करेंगे अपने सेशन की। सबसे पहले तो सर जितने लोगों ने अभी तक अपनी ऐप को डाउनलोड नहीं किया फटाफट डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहीं पर मैं आपके लिए पीडीएफ भी भेज देता हूं क्लास के बाद। और यहाँ पे सर जितने लोगों ने अपने प्यारे चैनल iti अड्डा को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट सब्सक्राइब कर लेंगे और आ जाएंगे एक होमवर्क क्वेश्चन पे। कल एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था मैंने आपको, याद है सर? होमवर्क क्वेश्चन में ये था, Syed Ahmad Barelvi was the founder of which Muslim reform movement. तो यहाँ पे आप लोगों के अलग अलग आंसर्स आ रहे थे क्लास के एंडिंग में। नीलेश, वाईटी गेमर्स, कल की क्लास अगर याद हो तो मैंने बोला था सर सर सैयद अहमद खान से हम लोग अलीगढ़ मूवमेंट के साथ जा सकते थे। अहमदिया मूवमेंट मैंने आपको पहले बताया कि वो गलत था। सो कल वसीम यानी कि सुकून के नाम से जो कमेंट कर रहे थे तो उन्होंने बताया सर देवबंद मूवमेंट तो नहीं हो सकता। तो आपका जो अकेला आंसर बचा था वो था वहाबी मूवमेंट, राइट। अब आप लोगों ने क्या क्या आंसर दिए एक बार आपके आंसर्स देख लूँ फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। सो गुरुदेव, यहाँ पे जो आपके आंसर, सबसे पहले विश्वजीत ने आंसर दिया कि सर जो डी है ना ये परम सत्य उत्तर होगा, बहुत बढ़िया। सो विश्वजीत का तरीका ही अलग है। उसके बाद एच ई एम ओ, रोजाना इनका आंसर आता है, बिल्कुल सही आंसर आता है, इन्होंने सही बताया सर वहाबी आंदोलन। और वहाबी आंदोलन के संस्था संस्थापक जो थे वो कौन थे? सैयद अहमद बरेलवी, राइट। इसके बाद अलीगढ़ आंदोलन से संबंधित जो थे वो सर सैयद अहमद खान जी थे, तो बिल्कुल सही कहा आपने। इसके बाद शर्मा हमारे बी के साथ जा रहे थे, लेकिन बेटा जो आंसर होगा वो होगा डी, ठीक है। तो यहाँ पे शाही सरोज, नीलेश और जितने भी लोग मौजूद हैं सब लोगों को गुड आफ्टरनून, ओजी अमित। यहाँ पे जो सही आंसर था वो था वहाबी मूवमेंट। तो ये तो रही बात कल के सवाल की, लेकिन आज आपको बताने हैं जो सवाल, उनका पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। सब pommel horse, Roman rings, vaulting table are some terms that are related to dash. तो पोमल हॉर्स हो गया, रोमन रिंग्स हो गया, ये सब किससे संबंधित है? जिम्नास्टिक, स्विमिंग या फिर घुड़सवारी या पोलो। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, फटाफट से मुझे आंसर दीजिए ये सब किससे संबंधित है, जल्दी प्लीज। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, फटाफट से मुझे आंसर चाहिए, क्या होगा सर सही आंसर? तो जिम्नास्टिक, स्विमिंग, पोलो या फिर घुड़सवारी। तो waiting for the answer please. तो फटाफट से सभी लोग मुझे आंसर देंगे, क्या आंसर होना चाहिए? अखिलेश, नीलेश, ओके सो गुरुदेव, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ पोमेल हॉर्स, रोमन रिंग्स, तो सर ये सारी की सारी चीजें हमको पता है सर स्विमिंग से रिलेटेड तो नहीं होनी चाहिए, है ना। सर यहाँ पर पोमेल हॉर्स वाला पार्ट और ये रोमन रिंग्स, ये मुझे साफ साफ क्लैरिटी देती है कि मेरा सर यहाँ पर स्विमिंग यानी कि तैराकी तो आंसर नहीं हो सकता। अब आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग बताइएगा। सो ये वाई टी गेमर जा रहे हैं सर, एक तरह से घुड़सवारी से संबंधित हो सकता है, है ना, क्योंकि हम यहाँ पे पोमेल हॉर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। नीलेश जा रहे हैं बी के साथ, बेटा स्विमिंग तो नहीं था, ये मैंने आपको पहले बताया। शाही सरोज ए के साथ जा रहे हैं, ओ जी एम एस सी के साथ है। तो इस बार शाही सरोज अपनी डायरी में लिख लो, आपकी एक चॉकलेट डन है, बिल्कुल सही जवाब है। क्या कि अगर मैं पोमेल हॉर्स, रोमन रिंग्स और वॉल्टिंग टेबल की बात करूं सर, ये वो टर्म्स हैं जो कि आपके जिम्नास्टिक से संबंधित हैं। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है option number A, right. So Nilesh और जितने भी लोग ए के साथ जा रहे हैं वो सबके सब बिल्कुल सही हैं। अब आगे बढ़ते हैं। सो पोमेल हॉर्स में से क्या होता है सर, इसमें कम से कम एक एलिमेंट होना चाहिए for all the elemental groups. खैर यहाँ पे जो आंसर होगा डेट वुड बी जिम्नास्टिक। अगला सवाल, the Zoya Factor is a novel written by dash. तो द जोया फैक्टर सर किसके द्वारा लिखित उपन्यास है? राजश्री, जेरी पिंटो, आ, सुकेतु मेहता या फिर अनुजा चौहान। तो चार ऑप्शंस हैं आपके पास, फटाफट से मुझे आंसर दीजिएगा। ये जो किताब है सर, हमको पता ही है ना, किताबों से संबंधित क्वेश्चन पूछ लेता है कि सर ये किताब किसने लिखी है। जैसे कि हम लोग हम लोग बहुत अच्छे से एक बुक को जानते हैं जो बचपन में हमारा फेवरेट कैरेक्टर भी रहा है, हैरी पॉटर। किसने लिखी थी? जे के रॉलिंग ने। ये आपके PGCIL में सवाल पूछा गया था। सो इसी से संबंधित सर अब इसका बताइएगा, इसका आंसर क्या होना चाहिए, क्या लगता है आपको? So answer please. So Zoya Factor is a novel written novel written by dash, Rajshri, Jerry Pinto, Suketu Mehta या फिर Anuja Chauhan. Answer please. Hello Ruchi, good afternoon बेटा, कैसे हैं आप? सो नीलेश सबसे पहले डी के साथ गए हैं, बाकी लोग भी आप लोग प्लीज आंसर दो फटाफट से। तो यहाँ पे सर एक एक करके देखते हैं। राजश्री, इनके द्वारा जो किताब लिखी गई है वो है ट्रस्ट मी। हमको देखो किताबों का यार पता रहना चाहिए, इसलिए मैं धीरे धीरे करके आगे बढ़ता हूँ। ओजी अमित हमारे सबसे पहले डी के साथ गए, अनुजा चौहान, शाही सरोज बी के साथ जा रहे हैं, ठीक है। सो जेरी पिंटो, जेरी पिंटो की सर जो बुक है डेट इज हेलेन, इनके द्वारा जो किताब लिखी गई है वो है हेलेन। सो नीलेश हमारे सी के साथ जा रहे हैं, आ, सी बोले तो सुकेतु मेहता। सुकेतु मेहता की जो किताब है सर वो डेट इज मैक्सिमम सिटी। यहाँ पे बॉम्बे रिगार्डिंग बात हुई है तो यहाँ पे क्या है मैक्सिमम सिटी। और द जोया फैक्टर जो है, तो इस बार ओजी अमित अपनी किताब में फिर से लिख लो कि आपका सर इस बार आंसर बिल्कुल सही है, एक चॉकलेट आपकी डन है। सो जो द जोया फैक्टर है सर ये लिखी गई है अनुजा चौहान द्वारा, right. So Bombay lost and found maximum city.
Bombay lost and found, ये जो किताब थी ये लिखी गई थी सुकेतु मेहता द्वारा। तो इन किताबों में से अगर आपको कोई नाम दिख जाए पेपर में तो प्लीज गलती मत करिएगा। Trust me was written by Rajshri, Helen Jerry Pinto, Maxim City that is Bombay lost and found Suketu Mehta, और सर जोया फैक्टर आपका अनुजा चौहान। इतना क्लियर? नेक्स्ट अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अगला सवाल है ये, sir Hornbill festival is celebrated in which of the following states? Hornbill उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? और ये हॉर्नबिल उत्सव काफी एग्जाम में पूछा जा चुका है। सेम सवाल एसएससी एमटीएस, एसएससी सीजीएल, इसके अलावा एसएससी जेई में सर ये सवाल आरआरबी जेई और आरआरबी एएलपी में पूछा चुका है, तो PGCIL में नहीं पूछा बट आने की संभावना है। फेस्टिवल से संबंधित सवाल आते हैं। तो सर हॉर्नबिल फेस्टिवल किससे संबंधित है? नागालैंड, लद्दाख, राजस्थान या तमिलनाडु? और क्लास की हमने स्टार्टिंग करी थी ना, PGCIL की जब हम सीरीज स्टार्ट कर रहे थे तो दूसरे या तीसरे दिन ही हमने सवाल पूछा था हॉर्नबिल फेस्टिवल द्वारा। सो देखो मंटू सबसे पहले गए हैं सर नागालैंड के साथ, ओ जी अमित भी हमारे ए के साथ जा रहे हैं यानी कि नागालैंड, बहुत बढ़िया। बाकी लोग संगीता भी नागालैंड के साथ जा रही है, तो इस बार तो सर धमाका कर दिया, एक एक बच्चा सही है। तो यस हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है सर ये नागालैंड से ही संबंधित है, एक एक बच्चा बिल्कुल सही जा रहा है, राइट। चलिए सो सर इतना पार्ट हो गया, अब आगे बढ़ लेते हैं। अगला सवाल है आपका ये, Which of the following article of Indian Constitution deals with the uniform civil code for the citizens? भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता से संबंधित है? तो यूनिफॉर्म सिविल कोड की तो बहुत देश में बात हो रही है, है ना, और इससे संबंधित प्रश्न सर आने की पूरी पूरी संभावना है, पहले भी आ चुका है, अब आने की पूरी पूरी संभावना है। तो इसका आंसर दीजिएगा सर कौन सा आर्टिकल, जल्दी प्लीज। तो सर पूरी की पूरे अगर मैं देश की बात करूं, चाहे वो सर यूनियन टेरिटरी हो, चाहे वो सर स्टेट हो, हर एक पर्सन के लिए सेम टाइप का सर रूल एंड रेगुलेशन होने चाहिए। सर ये कौन सा आर्टिकल कहता है? तो यहाँ पे सर आर्टिकल चवालीस जा रही है संगीता, मंटू जा रहे हैं आर्टिकल बयालीस के साथ, निगम ए के साथ है यानी आर्टिकल चवालीस। तो जितने भी लोग आर्टिकल 44 के साथ जा रहे हैं, एक एक बच्चा सही है कि अगर हम लोग आर्टिकल 44 के साथ जाएं तो आर्टिकल 44 ही आपको uniform civil code for citizens के बारे में बताता है, राइट। तो ये प्लीज़ याद रखिएगा, ये वाला आर्टिकल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं इसमें मार्क भी कर देता हूँ। अब कोई मुझे बताएगा सर ये आर्टिकल 42 किससे संबंधित है? आर्टिकल 42, क्योंकि सर देखो मैंने हमेशा से क्या किया ना कि आपको पोस्टमार्टम करके बताया सारे क्वेश्चंस का। तो आर्टिकल 42 किससे संबंधित है? अमित जो आप 42 दे रहे हैं बेटा, 42 इसका आंसर नहीं होगा। सो आंसर प्लीज।
सो यहाँ पे फिरोज ए के साथ जा रहे हैं, ठीक है, नगर निगम, खैर जितने भी लोग हमारे सर ए के साथ जा रहे थे आर्टिकल 44 सब सही थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में सर्वाधिक विस्तृत वन कौन से हैं? Which of the following are the most extensive forest in India? तो इंडिया में sir forest, mountain forest, evergreen forest, tropical evergreen forest या फिर ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। तो भारत में सर कौन से आपको यहाँ पर जंगल देखने को मिलेंगे? जल्दी प्लीज, वेटिंग। तब तक मैं आपको हिंट दे दूं सर, इनमें से जो आपके फॉरेस्ट है ना, जो सही आंसर है वो एक तरह से मॉनसून फॉरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। अब तो मुझे आंसर दे दो, क्योंकि जरूरी नहीं ऑप्शन में सर यही ऑप्शन देखिए, आपको मॉनसून फॉरेस्ट भी दिख सकता है। तो engineer Pal, OG Amit, Firoz Khan, Nilesh Nigam, then we have Mantu, इसका आंसर क्या होगा? जल्दी प्लीज। तो यहाँ पे जो रेनफॉल है ये 70 से 200 सेंटीमीटर के आसपास मिलती है। यहाँ पे कितनी? 70 से लेकर 200 सेंटीमीटर के आसपास की रेनफॉल। अब सर यहाँ पर जो ये आंसर होगा आ, केवल मंटू डी के साथ जा रहे हैं, तो सर मंटू के लिए बोलना पड़ेगा, मंटू जहां पर ना तो सी ग्रेट हो। अब ये जो डेसिडियस फॉरेस्ट है यही सही आंसर है आपका, that is tropical deciduous forest. तो ये जो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट है सर ये भी आपके फर्दर दो क्लास में डिवाइड हो जाता है, है ना। अब ये दो पार्ट कौन कौन से हैं सर? ये आपका ड्राई भी हो सकता है और ये सर आपका मॉइस्ट भी हो सकता है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ सर, ये दो तरह के हो सकते हैं, मॉइस्ट और ड्राई, यानी सूखे। अब सिंपल सी बात है सर, जहाँ पे पानी की मात्रा ज्यादा होगी तो आपके मॉइस्ट वाले पार्ट में आ जाएंगे, मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट, और जहाँ पे सर पानी की कमी होगी वहां पे ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट। लेकिन अगर हम लोग बात करें इस सवाल की, तो अगर भारत की बात करें तो भारत में जो सर सबसे ज्यादा आपके फॉरेस्ट हैं वो हैं आपके ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, जिनको मानसून फॉरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो जो एवरेज रेनफॉल है सर वो 70 से 200 सेंटीमीटर के आसपास की होती है, राइट। अब जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं ये वाले, तो सर इनके बारे में कुछ खास बात हो जाए तो ट्रॉपिकल जो एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं बेटू, इनमें आप लोग याद रखिएगा सर, इसमें जो टेम्परेचर है सर, एनुअल प्रेसिपिटेशन है वो ऑन एन एवरेज 200 सेंटीमीटर के आसपास होती है, और जो एवरेज टेम्परेचर है सर वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास रहता है। मतलब यहाँ पे बोल दूं कि जो टेम्परेचर होगा वो 22 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा होगा, है ना, 22 23 24 के आसपास। चलिए सो यहाँ पे सर अब बाकी जैसे एवरग्रीन की बात कर लूँ फिरोज खान, तो एवरग्रीन से समझ में आता है सर ये सदाबहार वाले जो फॉरेस्ट हैं हम ना हमेशा ग्रीन रहते हैं, तो एवरग्रीन फॉरेस्ट वाला पार्ट हमको वैसे लिंक हो जाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हो गई। अब पूरे देश में सर कहीं आपको पर्वत, ऐसा तो है नहीं कि पूरे देश में पर्वत मिलते हैं तो हम लोग सीधे कह देंगे सर माउंटेन फॉरेस्ट तो नहीं होने वाले हैं। सही आंसर था आपका ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। नेक्स्ट अगला सवाल, नेपाल भारत का पड़ोसी देश जो भारत के आ, ये सर हिंदी में थोड़ा सा टाइपिंग एरर है। Nepal India's neighbouring country located across India. तो सर ये इंडिया से आप अगर नेपाल को देखें तो नेपाल कौन सी डायरेक्शन में होगा? ईस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में या वेस्ट में? तो सर ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ। तो नेपाल जो है इंडिया की नेबरिंग कंट्री है, ये सर इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर स्थित है? सो भारत के डैश पर स्थित है। जल्दी प्लीज, पूरब में, उत्तर में, दक्षिण में या पश्चिम में? तो ये तो सर बेसिक सा आंसर है, इसका तो मेरे ख्याल से सब लोग आंसर दे देंगे सुपर फास्ट मोड में, क्योंकि ये मैप तो सर हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। फटाफट जल्दी, ज़्यादा बच्चों वाला सवाल आ गया। हाँ, इससे वाले बच्चों का सवाल हो ही नहीं सकता था। तो सर इंडिया की अगर बात करते हैं तो सर अगर मैं इस वाले पार्ट पर जाऊंगा, यहाँ पे आपका बांग्लादेश वाला पार्ट प्रेजेंट है, राइट। तो आपका जो नेपाल है सर वो कहाँ पर है? नॉर्थ डायरेक्शन में। तो बिल्कुल यहाँ पे जो आंसर है, जितने भी लोग उत्तर दिशा की बात कर रहे हैं यानी नॉर्थ की, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे तो सर एक एक बच्चा सही था, संगीता, भुवनेश, वाईटी गेमर, ओजी अमित, शाही सरोज, एक एक बच्चा सही है सर। यहाँ पे सही आंसर है वो है नॉर्थ। अगला sir, Mrinalini Sarabhai who received the Padma Shri in the year 1965 was a recognised dancer. तो सर कौन सी? उड़ीसी डांसर, मणिपुरी, कुचिपुड़ी या भरतनाट्यम की डांसर? सो वर्ष 1965 में पद्मश्री प्राप्त करने वाली मृणालिनी साराभाई एक मान्यता प्राप्त नृत्यांग नृत्यांगना थी। कहाँ की? उड़ीसी, मणिपुरी, कुचिपुड़ी या भरतनाट्यम? तो मुझे बताइएगा सर, आप स्टेट से भी लिंक करके इसका आंसर दे सकते हैं। तो सर वो कौन सी डांसर थी? सो वेटिंग, तो आपको जब तक आंसर नहीं पता आपको जरा बता दूं सर, आप केरल वाले पार्ट से इसको लिंक कर सकते हैं। नॉर्थ, रुचि आप शायद थोड़ा सा पीछे चल रही है, एक बार आप प्लीज ना रिफ्रेश कर लेना। सो जल्दी प्लीज। तो यहाँ पे सर ये ना इन्होंने पता है, अगर इनके खास बात बताऊं मृणालिनी जी की, तो इन्होंने सर अठारह हजार से ज़्यादा, अठारह हजार से ज़्यादा बच्चों को कथक और भरतनाट्यम सिखाया है। सोचो अठारह हजार से ज़्यादा बच्चों को कथक और भरतनाट्यम। तो अब सर अब तो आंसर दे दो। और उन्नीस सौ पैंसठ में को मिला है। तो यहाँ पे पद्म भूषण, पद्म विभूषण दोनों ही अवार्ड से सम्मानित हैं, है ना। सो जल्दी प्लीज। कुचिपुड़ी ओजिया में जा रहे हैं डी के साथ। सर यहाँ पे जैसे कि मैंने बोला कि ये इन्होंने अठारह हज़ार से बच्चों को कथक और भरतनाट्यम सिखाया, तो अब इस वाले पार्ट पर जाऊँ तो मुझे साफ साफ समझ में आ रहा है सर वो भरतनाट्यम ही होगा, इसलिए जो मेरा आंसर है। हेलो जीत, राम राम बेटू। सो क्या इतनी चीज़ क्लियर हो गई? तो यहाँ पे सही आंसर है that is option number D. अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा बाजरा या मोटे अनाज का उदाहरण नहीं है? Which of the following is not an example of millets और कोर्स ग्रेन्स? सर ज्वार, रागी, वीट या बाजरा? सो यस बिल्कुल सही आ, मंटू। सो सारे डांस फॉर्म से याद है। हाँ तो सर ये क्या होगा जल्दी से प्लीज।
सो फिरोज डी बिल्कुल सही था बेटा, भरतनाट्यम सही था। इसका आंसर दो। Which of the following is not an example of millets और कोआर्स ग्रेन्स? सर ज्वार, रागी, वीट या बाजरा। तो यहाँ पे मिलेट्स का मैं एग्जांपल ले लेता हूँ। सब मिलेट्स या फिर मैं मोटे अनाज की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग सर जा सकते हैं ज्वार के साथ, ठीक है। फिर आप बाजरा का एग्जाम्पल ले सकते हैं, बाजरा के अलावा सर रागी का भी एग्जाम्पल ले सकते हो, और मक्का जानते हैं सब लोग, मक्का। तो अगर मक्का की बात करूं, इसको अंग्रेजी में कहते हैं मेज। ये गुरुदेव सारे के सारे आपके जो हैं ये क्या हैं, ये सारे के सारे आपके मोटे अनाज या फिर हम लोग बोलेंगे सर ये मिलेट्स में आते हैं। लेकिन ये बेटा आप देखिए ब्लैक कलर की छोटी छोटी होती है, बिल्कुल सरसों जैसी ना। सो हम लोग तो यहाँ पर उसके एग्जाम्पल है ना, कुछ इमेजेस अभी मैं पॉसिबल नहीं तो आपको अभी दिखाता। सो वाई टी गेमर्स यहाँ पर सभी लोग याद रखेंगे, यहाँ पे जो गेहूं है यानी कि वीट, सर ये आपका सही आंसर होगा। So it is not under coarse grains, right. So millets जो होती हैं सर, आप मुझे ये बता दो, ये मिलेट्स हैं सर ये कैसी होंगी, खरीफ होंगी या फिर राबी होंगी? कल ही मैं आपको खरीफ और राबी के बारे में बता रहा था, तो एक बार बताओ फटाफट से, सर्दियों का टाइम आ चुका है अब तो लिंक करके बता दो। कल ही डिस्कस किया क्योंकि सर खरीफ और राबी एग्जाम में बहुत पूछता है। तो मंटू गेहूं बिल्कुल सही आंसर है। राशिद बी यानी कि नहीं, रागी नहीं है बेटा आंसर, गेहूं होगा आंसर। तो मुझे फटाफट से बताइएगा सर ये खरीफ है या राबी है? तो सभी लोग याद रखना बेटा ये खरीफ होती हैं, ठीक है। सो ये जो आपके मिलेट्स हैं ये कैसे हैं, ये खरीफ होते हैं, राबी नहीं है। चलिए सर इतनी चीज़ हो गई, नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं। So C is the correct answer. अगला सर, टेबल टेनिस में टेबल की ऊपरी सतह की लंबाई कितनी होती है? In table tennis the length of the top surface of the table is dash. So sir table tennis, ये इधर नेट लगी हुई है। सो आपसे पूछा है लेंथ जो है टॉप सरफेस की टेबल की वो कितनी होनी चाहिए, तो खरीफ है, बिल्कुल सही कहा आपने। नेक्स्ट सर इंग्लिश की क्लास, बेटा यहाँ पे संगीता मुझे ना इसका आइडिया नहीं है, मुझे पूछना पड़ेगा क्योंकि ना मेरी क्लासेस रेगुलर रहती हैं मॉर्निंग में टेन टू फाइव, तो बिल्कुल आइडिया नहीं है कि बाकी क्लासेस कौन कौन सी चल रही हैं। लेकिन क्लास की जैसी एंडिंग होगी ना, आप प्लीज़ यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं एक बार टीम से पूछ के आपको बता दूंगा, राइट। चलो सो इसका आंसर दो सर, टेबल टेनिस का जो अपर सरफेस है सर कितना बड़ा होता है? सो जल्दी प्लीज़ सर, तब तक मैं आपके लिए बता दूं सर ये होता है 2.74 मीटर। अब आप कन्वर्ट कर लो तो 2.74 मीटर। संगीता ओ जी हमें जा रहे हैं डी के साथ, सर कितना हो गया two point two seventy centimetre, okay. बाकी लोग आ, अच्छा किसी ने कंफर्म किया है क्या वाई टी गेमर्स? मुझे आइडिया नहीं है क्योंकि मैंने पूछा भी नहीं, ये मेरे दिमाग में आया भी नहीं। सो, अगर ऐसा है किसी ने आपको बताया तो एक बार प्लीज़ कंफर्म करना, नहीं तो फिर मैं टीम से पूछ के बताऊंगा कल, ठीक है। ओके, तो सर टेबल टेनिस आपके सामने मैंने मीटर में लिख दिया भाई, अब तो सवाल बता दो। तब मीटर से सेंटीमीटर में कन्वर्जन तो हमको अच्छे से आता है भाई, केवल सौ से मल्टीप्लाई तो करना है, तो दो सौ चौहत्तर सेंटीमीटर। तो बेटू जो यहाँ पे आंसर होगा वो क्या होगा, दो सौ चौहत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पे the correct answer is two seventy four centimetre. Next Mantu, बिल्कुल सही। अगला सवाल, गजनी के सुल्तान महमूद ने किस प्रसिद्ध भारतीय मंदिर पर आक्रमण किया था? ये तो सर हमको एक एक बच्चे को इसके बारे में डिटेल में पता है, पर आप लोगों से फिर भी मैं आंसर पूछना चाहूंगा। Which famous Indian temple was attacked by Sultan Mahmud of Ghazni? Somnath मंदिर गुजरात का, जगन्नाथपुरी टेम्पल उड़ीसा का, यमुनोत्री टेम्पल उत्तराखंड का, या फिर लिंगराज टेम्पल उड़ीसा का। So what will be the correct answer? एक बार जल्दी से आंसर दो, फिर थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा इसके बारे में। और ये सवाल सर बच्चे बच्चे को पता है, राइट? सो जल्दी क्या आंसर होगा? तो यहाँ पर सब लोग एक एक बच्चा सही जा रहा है, बिल्कुल सही। तो यहाँ पर बेटा याद रखिएगा, ये जो आक्रमण किया कब सर, ये था 1025 एडी, राइट, 1025 में। अब 1025 में जब सर आक्रमण किया है, ये कहां पर आक्रमण किया है सर? ये किया सोमनाथ मंदिर पर गुजरात में। अब जस्ट थिंक, हम लोगों ने सर इसके बारे में कई बार पढ़ा है सर, चौदह बार आक्रमण, है ना। सो अब सर यहाँ पर सॉरी सत्रह बार आक्रमण, तो यहाँ पे सर जो सेवनटीन टाइम्स, तो आप लोग समझ सकते हैं उस टाइम पे हमारे देश की वेल्थ क्या रही होगी। तो सब लुटेरे थे, है ना, लूटने आए थे हमारे। सर ये जो सोमनाथ का मंदिर जब इसका सर सामान गया, अब यहाँ पे आप लोगों को पता नहीं होगी ये चीज़, आप लोगों में से कितने लोग हैं जो आगरा का किला देखने गए हैं? कोई है अपने से, अपनी क्लास में से सभी लोग? कभी किसी ने आगरा का किला देखा है? अगर नहीं देखा, जब भी आगरा फोर्ट जाओ तो आगरा फोर्ट में ना, आई गेस फ्लोर तो मुझे याद नहीं है कि मस्जिद के पास में है। सो आगरा फोर्ट में सर एक डोर बना रखा है, एक काफ़ी बड़ा रूम है जिसके अंदर डोर रखा हुआ है। तो अंग्रेजी शासनकाल में ये सोचा गया कि सर ये ना वही वाला गेट है जो कि सोमनाथ मंदिर का था, लेकिन बाद में पता लगता है कि सर ऐसा नहीं है। फिर वो जब से गेट था ना वो आगरा फोर्ट में रखा था, तब से वो आगरा फोर्ट में प्रेजेंट टाइम में भी रखा ही हुआ है। तो यहाँ पर जो आक्रमण किया है सेवनटीन टाइम्स आक्रमण किया, और सोमनाथ टेम्पल जो है ये सर गुजरात में लोकेटेड है। और हम लोग जब अपने चार धाम की बात करते हैं तो चार धाम में से आपके एक धाम सर जगन्नाथपुरी उड़ीसा के, जहाँ की रथ यात्रा बहुत फेमस है। यहाँ से सवाल पूछ लेता है एग्जाम में, तो पता रहना चाहिए सर ये रथ यात्रा कहाँ पे निकलती है, जगन्नाथ पुरी में, राइट। सो जगन्नाथ भगवान जी के वहाँ पे मूर्ति स्थापित है। खैर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर था वो था सर सोमनाथ। अगला सवाल, अच्छा आगे बढ़ने से पहले मैं जरा आपको बता दूं कि PGCIL/SAIL इनके बैचेस सर स्टार्ट हो चुके हैं लाइन मैन के, और अपना एक सर क्रैश कोर्स तो चल ही रहा है। तो जितने लोगों ने अभी तक कोर्स में एनरोल नहीं किया है, अगर आप कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, आप एक जादुई कोड लगा सकते हैं वाई सेवन टू थ्री, जिससे आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट। कैसे मिलेगा तो एक बार सर यहाँ पे ज़रा बता दूं, हम लोग जाएंगे गूगल बाबा पे, और गूगल बाबा पे जैसे ही मैं जाता हूँ तो यहाँ पे मैं अड्डा 24 सेलेक्ट करूँगा, इसमें जाऊँगा मैं गवर्नमेंट जॉब एग्जामिनेशन में ए जे एग्जाम, इसमें फिर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल के बाद iti. जैसे मैं iti पे क्लिक करता हूँ तो सर यहाँ पे आप देख रहे होंगे सभी कोर्सेज पे डबल वैलिडिटी मिल रही है, यानी कि छः महीने वाला कोर्स बारह महीने के लिए, बारह महीने वाला चौबीस महीने के लिए। और साथ में जो आपके कोर्स की फीस है सर वो आपकी अब एट हंड्रेड से भी कम है, लेकिन ये ऑफर केवल अब आज के लिए और कल के लिए वैलिड होगा। तो क्योंकि ना एक तारीख तक था, मैं खुद देख के भी शॉक हो गया कि अभी भी डबल वैलिडिटी चल रही है। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करता हूँ तो आपका three thousand five hundred ninety six वाला कोर्स सेवन नाइन्टी वन का मिल रहा है, लेकिन अभी भी मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए मैंने आपको बताया जादुई कोड, और जादुई कोड है आपका Y seven two three. Just a second, यहाँ पे आप कोड लगाओगे वाई सेवन टू थ्री, और जैसे आप कोड लगाते हो वाई सेवन टू थ्री आपका सर डिस्काउंट हो जाएगा, और ये हो गया सर सेवन हंड्रेड नाइनटीन का। और आप ऐप के पास जाएंगे तो वहाँ पे एक परसेंट का और डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी कि डबल वैलिडिटी तो है ही, साथ में अस्सी परसेंट का डिस्काउंट, सात सौ रुपये में कोर्स अभी आपको मिल जा रहा है। आप चाहें तो इसे ले सकते हैं, जहाँ पे अपनी क्लासेस अभी चल रही है रेगुलरली, राइट। चलिए सर मैं वापस आता हूँ अपने पॉइंट पर। तो हम लोग यहाँ पे जो अगले क्वेश्चन पे आते हैं वो है ये, और सवाल है The Wood's dispatch sent by the Court of Directors of East India Company in 1854 was related to dash. अठारह सौ चौवन में ईस्ट इंडिया कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा भेजा गया वुड्स डिस्पैच किससे संबंधित था? अकाल, मिलिट्री यानी कि सैन्य, या फिर कपड़े यानी कि वस्त्र, क्लोथ, या फिर एजुकेशन, शिक्षा। तो यहाँ पे सर फटाफट से मुझे आंसर दीजिएगा, क्या होना चाहिए इसका सही आंसर। गोविंद कल वो वापस से आठ सौ निन्यानवे का हो जाएगा बेटा, बस मैंने इसलिए बताया क्योंकि ना अभी आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है, सो अगर किसी को ज्वाइन करना है तो कर सकते हैं। चलिए वापस आते हैं। तो जैसा कि आपसे बोला गया कि the Wood's dispatch sent by the court of directors of the East India Company in 1854 was related to what. तो सर क्या वो फेमाइन, मिलिट्री, क्लोथिंग या फिर एजुकेशन। तो यहाँ पे शॉर्ट वीडियोस हमारे मीलू जा रहे हैं डी के साथ, अक्षत भील जा रहे हैं हमारे सी के साथ, ओजी अमित हमारे सी के साथ जा रहे हैं। सो यहाँ पर सब लोग याद रखिएगा सर ये अठारह सौ चौवन में जो वुड डिस्पैच की हम बात करें तो ये किससे संबंधित था सर? ये था एजुकेशन से संबंधित, यानी कि सर ये आपका शिक्षा से संबंधित था, तो प्लीज इसे याद रखिएगा, राइट। सो इसको हम लोग ना मैग्ना कार्टा भी कहते हैं। सो मैं लिख देता हूँ इसको ना Magna Carta of English education के नाम से भी जाना जाता है। तो एग्जाम में ऐसे पूछ सकता है Magna Carta of English education क्या था। सो इंग्लिश एजुकेशन, चलिए ये भी हो गया। नेक्स्ट अगला सवाल, अगला है sir, in India national voters day celebrated on dash. तो सर मार्च 26, फरवरी 24, दिसंबर 27 या फिर 25 जनवरी। तो ये ना कुछ डेज हो गए जो एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि नेशनल वोटर्स डे कब हो गया, तो इस तरीके से सवाल कुछ पूछते हैं। तो हम लोग चाहेंगे सर आप लोग भी ना प्लीज इन वाले डेट्स को कुछ याद कर लें। तो in India national voters day celebrated on dash, तो भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो क्या होगा इसका आंसर? संदीप बेटा क्लोथ नहीं था वहां पे, एजुकेशन था बेटा आंसर। सो, संगीता कुछ कहना चाह रहे हैं, संगीता सी लगा बेटा यहाँ पे, लेकिन जो आंसर है वो एजुकेशन है, ठीक है। चलो सर नेशनल वोटर्स डे कब होता है? तो यहाँ पे सर जब तक आप आंसर देते हो, अक्षत ने सबसे पहले डी आंसर दिया, बहुत बढ़िया। संगीता डी के साथ, इस बार अक्षत और संगीता के लिए जहां पर तो सिगरेट हो, बिल्कुल सही। और सबसे पहले कब मनाया गया था? तो सर सबसे पहले इसकी जो शुरुआत की गई थी वो सर 2011 में की गई थी, right. So national voters day आपका जो मनाया जाता है ये 25 जनवरी को मनाया जाता है। चलिए सो, अब यहाँ पे था क्या, सबसे पहले सेलिब्रेट किया, तो इलेक्शन कमीशन का जो फाउंडेशन डे है ना सर यही है। अब इलेक्शन कमीशन कभी ना कभी तो बना होगा। सर इलेक्शन कमीशन की हम बात करें 1950, तो उसका जो फाउंडेशन डे है सर वो है आपका 25 जनवरी। इसकी वजह से ये 25 जनवरी को ही मनाया जाता है। Is that clear? सो 2011 में सबसे पहले मनाया गया, तो एग्जाम में ऐसे पूछ लेता है। चलिए सर इतना डन, तो 25 जनवरी is the correct answer. अगला सवाल, in June 2022 the Reserve Bank of India has released a report titled dash. तो जून 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है? डिजिटल मुद्रा विजन 2030, भुगतान विजन 2025, डिजिटल मुद्रा विजन 2025 या फिर भुगतान विजन 2030। तो यहाँ पे सर यहाँ तो ये डिजिटल करेंसी विजन है या फिर पेमेंट विजन है, लेकिन कौन सा vision? So Y T gamers D बिल्कुल सही आंसर था बेटा। इसका आंसर बताओ क्या होना चाहिए। और जितने लोगों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट जल्दी से लाइक कर लो और शेयर कर लो, क्योंकि सर ये सारे सवाल Previous Year के क्वेश्चंस हैं और इन क्वेश्चंस को ना लाने के लिए सीरियसली एफर्ट्स लगते हैं। तो इसमें ना एक बार ट्राई करके देखते हो, पैसा नहीं कटेगा। ऐसे जाओगे टक से लाइक करके देख लो, पैसा नहीं कटने वाला है। चलिए सर आंसर बताओ फटाफट से क्या होगा। सो जून 2022 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, अब sir reserve bank of India के बारे में हम लोग अच्छे से जानते हैं, ये सभी बैंक से पिताजी हैं एक तरह से, इन्हीं के रूल्स एंड रेगुलेशंस माने जाते हैं। तो फटाफट से मुझे आंसर दो सर, यहां पर क्या आंसर होगा जून 2022? सो कौन सा विजन? राशिद कह रहे हैं सर डिजिटल करेंसी विजन। नहीं बेटा, यहां पे जो आंसर है वो है पेमेंट विजन 2025। तो payment vision 2025 is the correct answer. और यहाँ पे जो डेट है वो है जुलाई 17 2022। तो मैं लिख देता हूं जुलाई 17 2022। तो यहाँ पे सर जुलाई 17 2022 को रिजर्व बैंक ने पब्लिश किया आर्किटेक्चर ऑफ डिजिटल फाइनेंस, है ना। सो मैं लिख भी देता हूं architecture, architecture of digital finance, तो सर हमको इसके बारे में पता रहना चाहिए, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पुट अप करता है। तो मीलू, राशिद, जितने भी लोग ए के साथ ए के साथ जा रहे हैं बेटा याद रखना, करेक्ट आंसर है पेमेंट विजन ऑफ 2025। चलिए नेक्स्ट, अगला सवाल। अगला है sir, Giorgia Meloni recently became the first female prime minister of which country? तो सर इसका आप आंसर दीजिएगा फटाफट, क्या लगता है क्या होना चाहिए answer? Waiting for the answer please, क्या लगता है? हाँ सर बताओ। मेरी क्लास चल रही है। हाँ तो यहाँ पर सर सही आंसर क्या होना चाहिए? अच्छा नेट नहीं काम कर रहा है, तो यहाँ पर मिलू शॉर्ट वीडियो जा रहे हैं ए के साथ, संगीता आ जा रही हैं इटली, राशिद जा रहे हैं सी के साथ। तो यहाँ पे सर सब लोगों के जो आंसर्स आ रहे हैं ऑस्ट्रिया, इटली, अलग अलग आंसर्स आ रहे हैं। अब यहाँ पर ना आजकल आप लोग कुछ मीम्स देख रहे होंगे, पता नहीं कितने लोग उसको लिंक कर पा रहे हैं। सो यहाँ पे आ, राशिद, जो लोग सर इंस्टाग्राम काफ़ी चलाते होंगे ना, तो मोदी जी वाले मीम्स देख रहे होंगे, तो वहाँ से आप थोड़ा सा लिंक कर पाएंगे। तो गुरुदेव यहाँ पे जो आंसर है सर, ना तो ऑस्ट्रिया है ना ही यूक्रेन वाला पार्ट है, क्योंकि यूक्रेन के पास तो युद्ध चल रहा है उसका तो हमको पता ही है। तो यहाँ पे जो आंसर है सर, बी वाले कितने हैं? केवल ओजी अमित बी के साथ जा रहे हैं और हमारे संगीता बी के साथ हैं। तो ओजी अमित और संगीता के लिए इस बार बोलना पड़ेगा जहां पर ना तुसी ग्रेट हो। यस कि सर अगर मैं जॉर्जिया मेलोनी की बात करूं सर, रिसेंटली पहली सर प्राइम मिनिस्टर बनी है किसकी? इटली की। तो जितने भी लोग इटली के साथ जा रहे हैं, यानी कि option number B, they are correct. So Modi से लिंक कर पा रहे हो ना, मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा, लेकिन आप लोग इसमें जानते हैं जो मीम्स आजकल बहुत ज़्यादा फेमस चल रहे हैं, फेसबुक या इंस्टाग्राम खोलो तो बस मोदी जी मोदी दिखाई दे रहे होते हैं किसी के साथ, तो अब आप लिंक कर पाएंगे। So yes sir, Giorgia Meloni recently became the first female PM of Italy. चलिए सर, तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है इटली। नेक्स्ट, अगला सवाल। अगला सवाल है sir, Lucknow pact was signed between dash. So Lucknow संधि पर किस किस के बीच में हस्ताक्षर हुए हैं? मुस्लिम लीग और महात्मा गांधी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और आर्य समाज, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और सैयद अहमद खान। तो यहाँ पे सर आंसर क्या है? यस बिल्कुल, तो गोविंद अब लिंक कर लिया, लेकिन अब इससे ज़्यादा नहीं बताएंगे क्योंकि अभी प्लेटफॉर्म सही नहीं है समझाने के लिए। हाँ, तो जो चीज़ हमको समझानी है उसी पार्ट पर आएंगे। सो लखनऊ पैक्ट सर जो है वो किसके द्वारा साइन किया गया है? तो मुस्लिम लीग और महात्मा गांधी, इंडियन नेशनल कांग्रेस और आर्य समाज, इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग, या फिर Indian National Congress and Sir Syed Ahmad Khan. तो what will be the correct answer? जल्दी प्लीज।
तो जब तक आप लोग आंसर दे रहे हैं आपको मैं ईयर बता दूं क्योंकि एग्जाम में ना ईयर बहुत पूछा जाता है कि सर लखनऊ पैक्ट कब हुआ, कांग्रेस का जो स्प्लिट था वो कब हुआ। तो सर यहाँ पे ना हम लोग 1907, 1916 ये सब याद रखने पड़ेंगे। तो लखनऊ अधिवेशन की अगर हम बात करूँ तो यहाँ पे सर सॉरी लखनऊ पैक्ट की अगर हम बात करूँ सर ये कब का है, 1916 का, राइट। तो ये किस किस के बीच में साइन हुआ है? तो शाही सर सबसे पहले गए सी के साथ इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। बाकी लोग जल्दी प्लीज। तो यहाँ पे sir first instance of Hindu Muslim unity against the British rule. तो पहली बार जो सर हिंद ये यूनिटी देखी है, हिंदू मुस्लिम यूनिवर्सिटी की हम बात कर सॉरी हिंदू मुस्लिम यूनिटी की बात कर रहे हैं। तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी आपको यहाँ पर जो साइन किए गए sir it was signed between Indian National Congress and Muslim League. तो जितने भी लोग यहाँ पे सी के साथ जा रहे हैं एक एक बच्चा यहाँ पे सही है, राइट। सो यहाँ पे सर 1916, 1916, 1916, तो यहाँ पे सर बिल्कुल सही, सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगला सवाल, अगला है under him the shehnai came out of its formal context and became and came to be accepted as a classical musical instrument. तो यहाँ पे सर आपको बताना है, भारतीय संगीत व्यक्तित्व को पहचानना है, तो जिनके अधीन शहनाई अपने औपचारिक संदर्भ से बाहर आई और एक शास्त्रीय संगीत वाग यंत्र के रूप में स्वीकारी जाने लगी। तो कौन थे वो? सर अल्लाह राखा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, पंडित राम नारायण या फिर उस्ताद बुंदू खान। तो आपके पास चार ऑप्शन हैं और इसके बारे में तो मेरे ख्याल से सर को सबको पता होगा क्योंकि अभी शहनाई की बात हो रही है और शहनाई से संबंधित प्रश्न आ जाए और हम लोग गलती करते हैं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। सो जल्दी please, so waiting for the answer. और तब तक मैं आपको बता दूं इनको भारत रत्न भी मिला है 2001 में। तो जो आंसर है आप सोच लो, सब भारत रत्न किन्हें मिला था 2001 में, भारत रत्न अवार्डी हैं ये, कब? 2001। तो इनको सर भारत रत्न भी मिला हुआ है। तो सबसे पहले संगीता जा, जा रही हैं बी के साथ, चंद्रशेखर शाह बी के साथ हैं, गोविंद बाबा हमारे बी के साथ हैं, अमित बाबा बी के साथ, शाही सरोज बी के साथ, एक एक बच्चा जो बी के साथ जा रहा है ना। वाईटी गेमर्स नमन जहां पर आप तो सिगरेट हो बिल्कुल सही। The correct answer is Ustad Bismillah sorry Ustad Bismillah Khan. तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब यहाँ पर वो शख्स हैं जिनके चक्कर में सर जो देखा जाए तो शहनाई जो है ना सर जैसे बहुत कम लोग जानते थे, अब सर नेशनल लेवल पे जाने जाने लगी। सो मिथेश, अक्षत, सुनील, एक एक बच्चा बी वाला बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अगला सवाल सर, एक प्रतिबिंब जिसके पर्दे जिसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है उसे क्या कहेंगे? A reflection that can be obtained on the screen is called what? Vector image, virtual image, real image या फिर स्पेक्ट्रल इमेज। तो इसका आंसर सर क्या होना चाहिए? तो अगर सर आपको स्क्रीन पर कोई भी सर प्रतिबिंब मिल जा रहा है तो वो कैसी इमेज होगी? जल्दी प्लीज। सो जो इमेज है सर जो स्क्रीन पर या फोटोग्राफिक फिल्म पर मिल जाए, फोटोग्राफिक फिल्म या फिर स्क्रीन की हम बात कर लें, तो अगर आपको यहाँ पर इमेज मिल रही है तो क्या होगी सर, ये आपकी रियल इमेज कहलाएगी। तो राशिद भाई हमारे जा रहे हैं बी के साथ, यानी कि वर्चुअल इमेज। ओजी अमित हमारे बी के साथ हैं, शाही सरोज सी के साथ हैं। आ, बाकी लोग फटाफट से, संगीता क्या लगता है आंसर, अक्षत, अक्षत हमारे सी के साथ हैं, राशिद बी के साथ। तो एलपीएस बेटा sail Rourkela और PGCIL हम दोनों के लिए Previous Year Questions ला रहे हैं। एलपीएस आप कभी कभी आते हैं और केवल sail Rourkela टाइप करके चले जाते हैं। हाँ सो एलपीएस बाबा एक एक बच्चे का याद रहता है मुझे। चलिए तो यहाँ पे जितने लोग बी के साथ जा रहे हैं बेटा बी आंसर नहीं होगा, यहाँ पर याद रखिए सही आंसर होगा सर आपका वास्तविक प्रतिबिंब। तो संगीता का जैसे मैंने आंसर देख रहा हूँ लगातार बिल्कुल सही आ रहा है। तो इस बार संगीता, वाईटी गेमर्स, अक्षत भील और एक और कैंडिडेट थे, कोई तो थे, केवल इतने लोग थे। तो संगीता, वाईटी गेमर्स और अक्षत, जहां पर आप तो सीक्रेट हो बिल्कुल सही। तो सर कभी भी अगर आपकी इमेज स्क्रीन पर या फोटोग्राफिक फिल्म पर बन रही है सर, वो इमेज आपकी रियल होती है, यानी कि सही आंसर होगा आपका वास्तविक प्रतिबिंब। तो सही आंसर आपका रियल इमेज। तो सर नेक्स्ट अगले पॉइंट पर चलते हैं। अगला है इन बायोलॉजी आईवीएफ का मतलब क्या है? बायो में आईवीएफ क्या होता है? आईवीएफ, सो फटाफट से आंसर दो। तो यहाँ पे सर कई बार ना हम लोग जानते हैं सर, अपने जैसे देश की बात करें तो यहाँ पर रिप्रोडक्टिव कैपेबिलिटी में बहुत सारे इश्यूज हैं। हम लोग जैसे रिसर्च भी देखें तो बहुत सारे लोगों को इश्यू होता है, है ना, जिसके लिए डॉक्टर्स को बार बार कंसल्ट करना पड़ता है। सो अगर मान लीजिए किसी की रिप्रोडक्टिव कैपेबिलिटी नहीं नहीं है तो इस वाले केस में हम लोग सर आईवीएफ के साथ जाते हैं, राइट। सो इन विट्रो का मतलब होता क्या है, मैं आपको इन विट्रो का मतलब बताऊं। यहाँ पे जो आईवीएफ लिखा है पूरा आप ही बताना, यहाँ पे जो इन विट्रो शब्द लिखा है इसके बारे में बताना चाहूंगा। इन विट्रो का मतलब होता है, इन विट्रो का मतलब है in glass, right. So in vitro means in glass. अब सर आप लोग फटाफट से मुझे आंसर दो। अक्षर सी के साथ, चंद्रशेखर सी के साथ, वाईटी गेमर्स हमारे बी के साथ जा रहे हैं, ओके। सो बेटा देखो सी और डी तो नहीं है आंसर। तो आईवीएफ की जो फुल फॉर्म होती है बेटा वो होती है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। तो इसमें क्या होता है कि ना जैसे रिप्रोडक्टिव कैपेबिलिटी अगर नहीं है तो यहाँ पे सर उन कपल्स को बेबी मिल सकता है। कैसे, कौन से प्रोसेस के थ्रू, सो that is IVF के थ्रू, जिसकी फुल फॉर्म होती है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। इसके बारे में बायो में हम लोग थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे, ठीक है। सो इतनी चीज डन है। नेक्स्ट, सो बेटा समर देखो अपने gk gs वाली जो क्लास हो रही है, जनरल अवेयरनेस वाली क्लास, वो तो यहाँ पे यूट्यूब पे हो ही रही है। अगर आप पेड वाली बात करें तो पेड बैच में मैं अपने वाली क्लास का बता देता हूँ। जैसे अपनी क्लास अभी फिनिश होगी ना तो 12 से 1 अपना वाईटी सेशन जाता है और 1 से 2 अपनी पेड जाती है, जहाँ पे हम लोग साइंस वाली क्लास वहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। बाकी आप कमेंट सेक्शन में एक बार अपना डाउट पुटअप कर देना, टीम से एक बार रिवर्ट लेके आपको बता देंगे, राइट। चलिए, तो अक्षत भील जा रहे थे बी के साथ। सो जितने भी लोग यहाँ पे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के साथ जा रहे हैं वो सबके सब बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, अगला सवाल, अगला है सर ये, पत्तियों में डैश नामक हरा रंग द्रव्य होता है जो पत्तियों को सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा प्राप्त करने में मदद करता है। तो the leaves contain a green pigment which is called dash which helps the leaves to obtain energy from the sunlight. अब सर ये क्या है, इसका आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट से मुझे आंसर दो। So waiting for the answer. तो सवाल है sir, the leaves contain a green pigment which is called dash which helps the leaves to obtain the energy from sunlight. तो पत्तियों में सर कौन सा आपका ऐसा द्रव्य है? अब ये चीज हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। अगर मैं हम बात करूं सर फोटोसिंथेसिस की, ध्यान सुनना, फोटोसिंथेसिस इसको हिंदी में कहते हैं बेटू प्रकाश संश्लेषण। तो प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है इसके लिए सर जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है क्लोरोफिल की, राइट। अब ये क्लोरोफिल कहाँ होता है ये भी पता रहना चाहिए। राशिद बेटा डी नहीं होगा, सही आंसर होगा क्लोरोफिल। अब सर यहां पर आपको याद रखना है ये जो क्लोरोफिल है ये कहां पर होता है, तो जो पादप कोशिकाएं होती हैं यानी प्लांट सेल्स, उसमें मौजूद होता है बेटा प्लास्टिड। और प्लास्टिड की तीन कैटेगरी आपको बता दूं, इसमें आता है आपका क्लोरोप्लास्ट, दूसरा है बेटा ल्यूकोप्लास्ट और तीसरा है बेटू आपका क्रोमोप्लास्ट। तो क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट ये आपके प्लास्टिड्स ही हैं। तो इसमें जो क्लोरोप्लास्ट है ना सर, यहीं पर आपका क्या है क्लोरोफिल, और यही आपके प्रकाश संश्लेषण में मदद करता है। तो जितने भी लोग, हेलो शहनवाज कैसे हैं आप आफ्टर लॉन्ग टाइम। सो गुरुदेव यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या होगा, क्लोरोफिल, यानी कि ऑप्शन नंबर भी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट अगला सवाल, अगला सवाल है सर ये, sir Bhoot Kola a soul worship ritual dance belongs to which state. तो भूत कोला एक आत्मा पूजा अनुष्ठान नृत्य है, ये किस राज्य से संबंधित है? तो एक बार फटाफट से मुझे आंसर दीजिएगा, इसका आंसर क्या होगा जल्दी प्लीज। सो भूत कोला सर किससे संबंधित है, जल्दी प्लीज। तो यहां पर सर ये जो डांस है ना, इस डांस में क्या करते हैं सर, भूत प्रेतों की तरह यानी कि स्पिरिट्स और भगवान जी की तरह ड्रेस करते हैं, ड्रेसअप करते हैं अपने आप को, है ना, और फिर सर उससे रिलेटेड डांस होता है। तो ये कहां पर होता है? सो राशिद कह रहे हैं सर आंध्र प्रदेश में होता है, ओके। अक्षत बील कह रहे हैं सर बी के, बी यानी कि तमिलनाडु, कूल। एलपीएस ए के साथ जा रहे हैं। देखो हमारे नमन बाबा डी के साथ गए तो नमन मतलब इस बार नमन के लिए बोलना पड़ेगा, जहां पर ना तो सिगरेट हो, इस बार केवल नमन का आंसर सही। तो नमन लिख लो बेटा एक डायरी में कि एक चॉकलेट आपकी डन है। प्लीज याद रखिएगा ये जो स्पिरिट से रिलेटेड हम बात कर रहे हैं, भूत प्रेतों से रिलेटेड जो डांस की हम बात कर रहे हैं सर, ये आपका ट्रेडिशनल डांस होता है कहाँ पर, कर्नाटक रीजन में, राइट। सो ये कोस्टल एरिया जो है ना कर्नाटक के सर वहां पर है। सो गुरुदेव यहाँ पे जो आंसर होगा that is option number D, that is Karnataka, right. चलिए एक और सवाल देख लिया जाए।
एक सवाल और, जैसी नदी मैदान में प्रवेश करती है उसमें बड़े बड़े मोड़ आते हैं जिन्हें कुछ कहा जाता है। तो नदियां जैसे मैदान में आएंगी तो बड़े बड़े मोड़ आएंगे, तो यहाँ पे इन्हें क्या कहते हैं? As the river enters the plain, it takes big turn which is called as dash, oxbow, embankment, spiral, pile. तो यहाँ पे सर आपके पास चार ऑप्शंस हैं, फटाफट से मुझे आंसर दीजिए, क्या लगता है आपको क्या होना चाहिए answer. So waiting for the answer please. Leaves, चलो मैं आपको लिख दूं, ये आपको हो जाएगा स्टैक, ठीक है सभी लोग, बेटा क्या कहलाता है स्टैक। यहाँ पे लिख देता हूँ मेंडर, जो हिंदी वाले हैं मेंडर, ठीक है। सो एलपीएस, अरे वाह, after long time fan of Ojha sir, हाँ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो ओजी हमें सी के साथ है, दैट इज मेंडर, ओके। बाकी लोग शाही सरोज ए के साथ जा रहे हैं, नमन ए के साथ जा रहे हैं, नहीं ऑक्सबो, ठीक है। सो गुरुदेव नमन ए के साथ हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट सी के साथ जगह है, वो भी बिल्कुल श्योर है, ठीक है। सभी लोग, बाकी लोग आंसर दो फटाफट। देखो ऑक्सबो जो है ना, ये तो बेटा यू शेप का होता है, यू शेप्ड है, ये तो आंसर नहीं है आपका। तो यहाँ पे सर याद रखिए, जैसी रिवर जो आपकी प्लेन्स में आती है यानी मैदान में प्रवेश करती है, उसमें जो बड़े बड़े मोड़ आते हैं सर, इनको आप विसर्प या फिर मेंडर के नाम से जानते हैं, यानी कि आपका जो आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर सी। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ने फैन ऑफ ओझा सर ने आती आंसर सही आंसर दिया है, तो इस बार आते आते आपने आंसर सही है उसके लिए बोलना पड़ेगा झापना तो सही है, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे जो उत्तर है वो होगा मेंडर। अब आपको मैं दे जा रहा हूँ होमवर्क क्वेश्चन, तो गोविंद और सभी लोग, अच्छा राशिद का भी आंसर सही था, बहुत बढ़िया। अब अगला सवाल आपके लिए मैं दे जा रहा हूँ होमवर्क क्वेश्चन। सवाल है, अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखी गई थी? विष्णु शर्मा जी, कालिदास, चंद्रगुप्त या चाणक्य? तो सभी लोगों को इसका आंसर देना है मुझे कमेंट सेक्शन में। एक एक बच्चे का मैं इंतजार करूंगा क्योंकि सारे के सारे टैलेंटेड कैंडिडेट्स हैं। Chandrashekhar, Govind, Rashid, Naman, Shahi Saroj, important facts, Prince, OG Amit, LPS, Sangeeta, Shahnawaz and Firoz. तो ये लोगों के नाम तो मुझे याद हो गए, आप लोग वो कैंडिडेट्स हैं जो ना रेगुलरली सही आंसर दे रहे हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना, और आपके कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ पूछ लीजिएगा, ठीक है। और जितने लोग पेड वाले बच्चे हैं उनको मैं फिर से रिपीट कर दूं कि अपनी जो क्लास है बेटा वो एक से दो होती है। तो जितने लोग अभी तक मेरी क्लास में नहीं आ रहे, क्योंकि बच्चे ना टाइम पूछ रहे थे, तो मेरी पेड क्लास जैसे अभी यूट्यूब खत्म होगा एक बजे पेड क्लास स्टार्ट हो जाएगी, तो सभी लोग पेड क्लास में प्लीज़ आ जाइएगा, ठीक है। तो सभी लोग प्लीज़ का कमेंट सेक्शन में आंसर देना। और जितने लोगों ने कोर्स ज्वाइन नहीं किया, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कूपन कोड लगा सकते हैं वाई सेवन टू थ्री। और अभी आप कोई भी कोर्स लेंगे तो वो डबल वैलिडिटी के साथ मिलेगा, यानी छः महीने वाला बारह महीने के लिए, बारह महीने वाला चौबीस महीने के लिए। आज ही शाम तक वो वैसी डेट है, हो सकता है कल एक्सटेंड हो जाए, लेकिन मैं कहूँगा कि आज ही परचेज कर लेना। और आपको साथ में मिलेगा एटी परसेंट का डिस्काउंट। दोनों ही चीज़ें अभी आपको मिल रही हैं, डबल वैलिडिटी और एटी परसेंट का डिस्काउंट। इसका आंसर प्लीज़ दीजिएगा। कल मैं इसी सीरीज को फिर आगे बढ़ाता हूँ। Thank you for being such a wonderful audience. मिलते हैं आपसे कल। Bye bye everyone, take care, जय हिंद and yes, love you all.